अपा मारक बेद परभावशाली आयरुवेदिक जड़ी ब्यूटियों में से एक हैं, जिसका इस्तिमाल एक खास तरकी आयरुवेदिक द्वाई बनाने के लिए किया जाता है। अपा मारक का पोधा वो शिद्य गुनों से भरपूर होता है और इसका इस्तिमाल किडिनी की बिमारियों में, दांत में दर्द, बवासीर, मुत्र रोग, पेट और पाचन से जुड़ी बिमारियां, मासकी धरम के दुरान बहुत ज़्यादा ब्रीडिंग होना इन जैसी समस् यह बेधिसा धार्न पोध है जो उशन कटी बन दिया जलवाईयों में पैदा होता है और हर जगा मिल जाता है इस पोधे की सबसे बड़ी पैचान यह है कि जब आप इस पोधे की जाड़ियों में से गुजरते हैं तो इसके छोड़-छोड़े चुपने वाले कांटेदार या फल या बीज आपके पैर और कपड़ों से चिपक जाती है और इसकी नोग सूई की तरह तेज होती है इसलिए निकालने में बेर मुश्किल होती है अपके कौन कौन से फाइदी है उसका सेवन करने से क्या क्या नुक्सान हो सकती है और इसको अपने कैसे यूज करना है इसके बारे में चर्चा करेंगे तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं अपामार की पत्तियां जड़ बीज और यहां तक की पूरे पोधे का भी विभिन बीमारें के इलाज में इस्तिमल किया जाता है वोश्दिय गुनों से बरपूरी या पोधा किन बीमारे को दूर करने मल बली लाज है आप चाहिए तो अपामार की डंठल या जड़ों का इस्तिमल कर उनसे धातुन कर सकते हैं ऐसे करने से मुसूरे टाइट हो जाते हैं और इसके लवाब अपामार की पत्यों और जड़ों को सुखागर पीस लें और इसका पाउडर बना लें इस पाउडर में चुटकी भर नवक मिलाकर उससे भी रुजाना ब्रुष करने से दाद में दर्द की समस्या ठीक हो जाती हैं आपमार को पेट साफ करने वाली और शाधी के रुप में जाना जाता है जो आत में किसी तरह की इनफेक्शन और कीडों को दूर करने मदद करता है ऐसे में लंब पेट दर्दमिया राम मिलेगा अपामारक बेद शक्ति शालियों असरदार डिटॉक्सी फाइंग जड़ी बूटी है जो अंदर से शिरिकी सफाई का बेमार्यों को दूर करने मदद करती है अगर किसी को एकजिमा तो अचापर घाव स्किन इंफेक्शन फोड़े फुनसी या और को इंफेक्शन हो जाए तो इसके लिए अपामारक की पत्यों को पीस कर इसका पेष्ट बना लें और स्किन पर लगाएं इससे भी स्किन से जुड़ी समस्यां दूर हो जाएंगी इसके अलावा अपामारक खून को भी साफ करता है जिससे इसकीन पर खूजली और चिकत्यक समस्यां नहीं होती सरदी जुकाम और खासी कि समस्यां होने पर अपामारक का इस्तिमल किये जा सकता है इसके लिए अपामारक की पत्यों के रस या पावडर को शायर की साथ मिलाकर चाटने से भी श्वास नली और छाती में जमा हुआ जो कफ है वो निकल जाता है जिससे खासी जल्दी ठीक हो जाती है अगर किसी विक्तिकों बवासीर या पाहिल्स क्रिस्मस से है तो इसके लिए अपामारक के बेद फाइदेमंद आहरुएदिक उपाई सावित होता है अपामारक के बीजों को पीस करें रोजाना की डायट में शामिल करें और उसका सिवन करें या फिर अपामारक की ताजी पत्यों को दोक अच्छे साफ कर लें ताकि उसमें किसी तरह गंदगी न रहें फिर पानी की सद मिलागर पत्यों का पेश्ट बना लें और इस पेश्ट को प्रभावित हिस्से पर लगाएं पैसा करने से भी बवासे की समस्य में आराम मिलेगा। अपामारक एक ऐसी जड़ी बूटी है जिसमें एंटी डायवेटिक इफेक्ट पाए जाता है। इसलिए ब्लड शुगर को कम करने मददगार सावित होती है। इसके फूलों का इस्तिमाल प्राचीन काल से डायवेटिज का इलाज करने में किया जा रहा है। अपामारक के फूलों में एथेनल तत्व पाए जाता है जो एंटी डायवेटिक एक्टिविटी में मददगार है। ऐसे में अपामारक के फूलों को पीस कर उसका जूस निकाल ले और रोजाना एक चमाज जूस का सेवन करें। शुगर लेवल कम करने मदद मिल जाएगी। अपामारक के हिर्देक स्थिति को बेहतर बनाने मदद करता है क्योंकि ये ब्लड सर्कुलेशन में रुकावट पंचाने वाले और बड़वे बैर कोर्स्ट्रों कम करने मदद करता है। इसके लिए अपामारक के पोधेके 5 ml रसको ने चोड़कर प्रोजाना दिन में एक बार सेवन करें। अपामारक के बेहतरिन मूतर वर्धक है जो किड्नी या उरिनरी ब्लेडर में अगर किसी तरके स्टोन की समस्या हो तो उसे असानी से तोड़कर शिर से बाहर निकालने म और आधा चम्मा जूसको और जाना सेवन करें। तो दोस्तों यह थी अपामारक के फायदे। लेकिन हर चीज़ के कुछ साइड फैक्ट भी होती है वह भी जानना जरूरी है ताकि आप इसका सही तरह से इस्तिमाल कर सकें। दोस्तों अपमारक का इसकी डोज यानि खुड करने से जी मिचलाने और उल्टी आने के समस्य हो सकती है। गर्बवती महिलाओं और बच्चों को अपना दूद पिलाने वाले महिलाओं को अपमारक के सेवन से बचना चाहिए या उनके सुरक्षित नहीं माना जाता। अगर कोई व्यक्ति खासकर प्रुष अगर से जुड़ी समस्या का हिलाज करवा रहा हूँ। तो उन्हें भी अपमारक से बचना चाहिए। बारा साल से कम उमर के बच्चों को अपमारक ना दें या फिर अगर देना ही हो तो किसी चिसकेस लाग लेने के बाद ही बैद कम मात्रा में दें। अपमारक की तसिर गर्म हो होता है और इसकी तासीर गरम होती है यह कफ और वाद को संतुलत करने में मदद करता है तो दोस्तों यह थी अपर मारक के बारें पूरी जानकारी उमीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी तो अपने दोस्तों मित्रों के साथ इसको शेर जुरूर करें ताकि वो भी इसका फाइदा उठा सके हो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना आगे भी हम आपके लिए ऐसी स्वास्तेवर्दक जानकारीय लेकर आते रहेंगे तो जुड़े रर्मेडिय अपडेर्स के साथ नमशकार धनेवाद